दोस्तों, आज मैं लेकर के आई हूँ आपके सामने मैरीगोल्ड बिस्किट से कैसे आप जो है चॉकलेट केक बना सकते हैं। दोस्तों, इसके पहले मैंने बहुत ही अच्छी अच्छी केक की रेसिपीज मेरे चैनल पे शेयर की हुई है। आज की रेसिपी भी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और दोस्तों, ये वाली मैरीगोल्ड जो है सिर्फ पंद्रह रुपये में आपको एक पैकेट लेना है और उसी से आपका जो है बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी चॉकलेट केक आप बना करके रेडी कर सकते हैं। दोस्तों, बनाना इसको बहुत ही ज़्यादा ईजी है और इसमें ना ही मैंने अंडा इस्तेमाल किया है इसको बनाने के लिए, ना ही इसको मैंने अवन में बेक किया है और ना ही किसी तरह का कोई मैदा इस्तेमाल किया है। इसलिए पूरी तरह से जो हेल्दी है मैरीगोल्ड बिस्किट जो है वैसे व्हीट फ्लावर से बनता है, इसलिए जो है पूरी तरह से हेल्दी वाला ये बिस्किट है और ये केक जो है बहुत ही यम्मी और टेस्टी बनने वाला है। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ किरण, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. Let's get started. तो दोस्तों, आज की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे ब्रिटानिया का मैरीगोल्ड बिस्किट लिया है मैंने। ये एक पैकेट है और ये पंद्रह रुपए का पैकेट आता है, आपको इजीली ये मार्केट में मिल जाएगा। और सबसे पहले स्टेप में क्या करना है, आधा कप आपको पानी लेना है और उसके बाद यहाँ पे मैंने दो चम्मच कोकोवा पाउडर इसमें मिक्स किया है। अगर आपके पास कोकोवा पाउडर नहीं है तो कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं इसकी जगह पे आप दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर का। और उसके बाद क्या करना है, इसको मिक्स करके हमने साइड में रख दिया है। और उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है बटर मिल्क आधा चम्मच और उसमें डाला है मैंने तीन चम्मच जो है चीनी और इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देना है। बटर मिल्क बहुत ही ईजी होता है बनाना, आप आराम से बना सकते हैं दही के साथ या फिर दूध के साथ भी। और उसके बाद जो है पहले स्टेप में हमने जो बिस्किट लिया हुआ था उस बिस्किट को आपको क्या करना है, ग्राइंडर जार लेना है और इसमें ऐसे तोड़ करके उसको अच्छे से छोटे छोटे पीसेस कर करके उसके अंदर डाल देने हैं। और फिर उसके बाद काफ़ी अच्छे से इसका हमें पाउडर यानी कि इसको पीस लेना है, ग्राइंड कर लेना है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा जो है फाइन पाउडर मिला हुआ है। तो इसी तरह से जो है आपको भी पीस लेना है। अगले स्टेप में चलते हैं। यहाँ पे हमने चीनी और जो बटर मिल्क उसको मिक्स करके रखा था उसमें हमने ये पाउडर को जो है बिस्किट के पाउडर को जो है इसमें डाल देना है। और उसके बाद जो है स्टार्टिंग में हमने कोकोआ पाउडर और पानी को जो है मिक्स करके रखा था वो इसके अंदर डाल देते हैं। और बहुत ही बढ़िया सा जो है यहाँ पे हमें जो है बैटर रेडी करना है, स्मूथ बैटर रेडी करना है। तो इसके लिए आप जो है बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स कर ले। तो यहाँ पे जो है दोस्तों आपको दूध की भी ज़रूरत नहीं पड़ी है, यानी कि बटर मिल्क जो है दो चम्मच दही और पानी आधा कप पानी मिला करके उसको मिक्स कर लीजिए, सिर्फ फेंट लीजिए, बटर मिल्क रेडी हो जाएगा। लास्ट में मैं यूज़ कर रही हूँ बेकिंग सोडा आधा चम्मच और उसको थोड़ा सा पानी के साथ एक्टिवेट करने के लिए एक चम्मच मैंने पानी यूज़ किया है। और उसके बाद काफ़ी अच्छे से इसको जो है मिक्स कर देंगे। तो हमारा जब बहुत ही बढ़िया स्मूथ बैटर रेडी हो चुका है, अगले स्टेप में चलते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने एक जो है स्टील का बहुत ही अच्छा बर्तन लिया हुआ है, नीचे फ्लैट है। तो इसको जो क्या करना है आपको घी के साथ काफ़ी अच्छे से या फिर तेल के साथ या फिर बटर के साथ इसको ग्रीस कर देना है। और उसके बाद जो है रेडी किया हुआ स्मूथ जो बैटर है इसके अंदर हमें ट्रांसफ़र कर देना है, डाल देना है।
और इसके ऊपर का एयर बबल्स खत्म करने के लिए इसको जो है अच्छे से इस तरह से एक बार ठोक दें। इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा। और अगले स्टेप में चलते हैं। यहाँ पे मैंने कुकर लिया है और इसके बाद यहाँ पे इसके अंदर एक स्टैंड लगा दिया है और इसके बाद ये जो हमने बैटर वाला जो बर्तन है उसके अंदर डाल देना है। और फिर उसके बाद यहाँ पे एक ढक्कन बंद कर देना है कुकर का और इसका जो विसल है, सीटी, उसको निकाल देना है। और निकाल करके आपको लो फ्लेम पे 40 मिनट तक इसको बेक करना है। 40 मिनट के बाद दोस्तों आप देखिएगा कि आपका केक जो है बहुत ही बढ़िया और बहुत ही मस्त दिख रहा है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से बेक हो चुका है। इसको एक टूथपिक मदद से जो है चेक कर सकते हैं, अगर क्लीन है तो साफ निकले तो इसका मतलब सही है। इसको बहुत ही अच्छे से ठंडा कर देना है और ठंडा करने के बाद ही इसको जो आप अनमोल्ड करें तो इस तरीके से जब मैं इसको पलटूँगी तो बहुत ही अच्छे से बाहर आ जाएगा। हमारा जो केक है बहुत ही बढ़िया हमारा बन करके रेडी है, सॉफ्ट और स्पंजी बना है। ये देखिए क्या मस्त है ना, बहुत ही बढ़िया बना है दोस्तों। बस यहाँ पे क्या करना है, थोड़ा सा मैं इसको हल्का सा गार्निश करूँगी। तो गार्निश करने के लिए जो थोड़ा सा ऊपर से फट गया है लेयर, इसको हमें चाकू की मदद से काट करके हटा देना है। और उसके बाद आपको चॉकलेट सिरप आराम से बना लेना है। इसके पहले मैंने चॉकलेट सिरप बनाने की वीडियो बहुत सारे वीडियो में बताई हुई है, चॉकलेट गैनेज। तो इस तरह से जो है इसके ऊपर एक लेयर लगा देना है बस। और फिर इसको अच्छे से मैं गार्निश करूँगी। यहाँ पे जो है वाइट कलर का चोको चिप्स है, आपको ये मार्केट में इजीली मिल जाएगा। गार्निश करने के लिए अक्सर चॉकलेट वगैरह को मिलता है, तो वाइट कलर का चॉकलेट चिप्स है, चोको चिप्स है, उसकी मदद से मैं इसको यहाँ पे गार्निश करूँगी। और उसके बाद ये है कलरफुल वर्म चिली है, चॉकलेट का ही है, इसकी मदद से हम इसको और भी अच्छे से गार्निश कर देंगे। तो हमारा चॉकलेट केक जो है और भी ज़्यादा सुंदर और खूबसूरत बिल्कुल मार्केट जैसा आपको दिखेगा। ये सारी चीज़ जो है ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो आप नहीं करें, कोई दिक्कत नहीं है। बट किसी को अगर आप बर्थडे में या फिर किसी तरह के कुछ में बना करके देना चाहते हैं, थोड़ा सा सजा के दीजिए तो और भी सुंदर दिखेगा। तो बहुत ही स्पंजी और सॉफ्ट हमारा जो है मैरीगोल्ड से बना हुआ केक बन करके रेडी हो चुका है। दोस्तों बहुत सारे लोगों की सवाल होती है, बहुत सारे लोग कमेंट्स में पूछते हैं मुझसे कि कुकर में पानी नहीं डालना है, पानी डालोगे तो फिर वो बेक नहीं होगा, आपका जो है बिल्कुल जो उबला हुआ जैसे होता है ना, जैसे हमारा क्या इडली बनता है वैसा बनेगा। हमें इसको बेक करना होता है, इसलिए यहाँ पे पानी की जरूरत नहीं पड़ती है। आपको सीधा स्टैंड लगाना है कुकर में और बहुत ही लो फ्लेम पे आपको बेक करना है। इससे आपको कुकर, ऐसा नहीं कि कुकर खराब होता है, खराब बिल्कुल भी नहीं होगा। बहुत ही लो फ्लेम पे आपको बेक करना है और आपका केक जो है बहुत ही सुपर सॉफ्ट स्पंजी बन जाता है दोस्तों। तो उम्मीद है आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ज़्यादा चलिए आप सबसे फिर से मिलती हूँ एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching, love you all, see you soon दोस्तों।